साथियों भाजपा सबका साथ सबका विकास के मंत्र को ले करके चल रही है भाजपा सरकार के हर योजरा का लाफ गरीब को मीना किजी बेज़बाव के मिलता है मोदी के लिए इस देश में गरीब ही सबसे बड़ी जाती है हमारी सरकार ये लिगे लिए गरीब कल्यान सबसे बड़ी प्रांसमीकता है भाजपा सरकार के प्रयासों के कारण देश में पांज साल में 13 करोड़ से ज्यादा लोग गरीबी से बाहर निकले है जब 13 करोर लोगों की गरीबी खत्म हो सकती है तो पुरे देश की भी गरीबी खत्म हो सकती है इसके लिए हम हर वो काम कर रहे हैं जो गरीब की चिंता कम करें उसकी परेशानी कम करें मेरे परिवार जनों कोरोना काल में पूरी दुनिया कितनी परेशान थी चारों तरब से मौत की खबनों के सिवाए कोई खबरे नहीं थी वा यहां इतने मरे इतने मरे इतने मरे दुनिया के हर देश में अस्पताल डेड़ बोड़ी से भरे पड़े थे श्मशान में जगा नहीं मिल रही थी यहाल बन चुका था परिवार में भी बेटा बुड़ी मा को नहीं मिल पा रहा था कहीं उसको बिमारी लगन जाए ऐसा भाइन करवाता बन हमने जेला दुनिया में बहुत कुछ ठप हो चुका था बाहर जाके काम करना मुश्किल था जीना प्रास्पिकता हो कि पेड भरना प्रास्पिकता तो लोगों ने सोचा अभी बाहर नहीं जाना है कुछ दिन निकाल देंगे फिर देखेंगे वो हालता याद है ने आपको कैसी मुसिबत के दिन थे लेकिन मैं दिन रात आपकी सुरक्षा के लिए अपने आपको खपा रहा था मैं 24 गंटे आप से जुड़ा रहा था और मैं गरीबी से निकल करके आया आप गरीब की क्या मुसिबते होती है वो मुझे किताबों में नहीं पढ़ना पढ़ता मैं जी करके आया हूँ और उस संकट की घड़ी में मेरा पहला निर्ण ये था कुछ भी हो जाए मुझे मेरे देश के लोगों को बचाना है मेरा सपना था किसी भी गरीब के घर में चूला बुजना नहीं चाहिए कोई बच्चा रात को भूका सोना नहीं चाहिए मा रात बर बिलकती रहे भूके बच्चे को रोते हुए मा देख न पाएं वो स्थिती मुझे मंजूर नहीं थी आपका बच्चा पेड भरके सो जाए इसलिए ये मोदी जागता रहता था पितले तीन साल से या आपका बेटा या आपका भाई तीन साल से जैसा एक बेटा आपने माबाब की सेवा करता है ना वैसे ही उसी भाव से मैंने असी करोड लोगों को मुप्त राशन दे करके उनका जीवन कठिनाईयों से कम करने के लिए प्रयास किया और लोगों ने मुझको अथिरवार दिये लोगों मैं ये जो पैसे अनाज में जाते थे वो बचे तो किसी अच्छे काम में लगाने लगे बच्चों को पढ़ाने में लगाने लगे बच्चों के लिए अच्छी सुविधा करने में लगे और जब मैंने सारा ध्यन किया तो मैंने मन के अंदर निश्चे कर लिया क्योंकि ये योजना तो ये डिसंबर में पूरी हो रही है तो मैं सोच रहा था भे डिसंबर में पूरी हो जाएगी तो मेरे परिवार जणों को अभी तो कुछ करना भागी है क्या होगा और इसलिए मैं दरवजा के तड़ से आज कह रहा हूँ मैंने निश्चे कर लिया है कि डिसंबर में ये योजना खतम नहीं होगी मैं इसे पांथ साल और आगे बढ़ा दूगा पांथ साल और आगे बढ़ा दूगा पांथ साल के लिए अच्छी करोड लोगों को उनका घर का चूला जलता रहे ये काम मोदि करता रहेगा इसके लिए लाखों करोड रुपे खर्च किये जाएंगे जब केंदर में कांग्रेस की सरकार थी तो लाखों करोड कहा जाते थे गोटाले में जाते थे आज मोदि बैठा है आपका बेठा बैठा है ये लाखों करोड आपके बच्चे की ठाली में जा रहे है मैंने गरीब के पैसों के लूट बंद करा दी अब गरीब का पैसा गरीब के काम आ रहा है इसलिए भाजपा सरकार लाखों करोड रुपिये गरीबों को खाना खिलाने में खर्च कर रही है साथियों मोदी ने देश के हर गरीब को पक्के घर की गारंटी दी है डबल इंजिन सरकार की वज़े से इस गारंटी को पुरा करने में भी MP टॉप पर है मैं सिवराज जी और मुनकी पूरी टीम को बधाई देता हूँ मद्द प्रदेश में 45 लाख पक्के घर दिये जा चुके 45 लाख खंडबा जिले में भी करीब सत्तर हजार गरीब परिवारों को पक्के घर मिल चुके हैं और जब सत्तर हजार पक्के घर मिले हैं तो लोहा कहां से खरिदा होगा सिमेंट कहां से खरिदा होगा इंटे कहां से खरिदी होगी लकडी कहां से लाए होगे यही खंडबा के बाजारों से लाए हो और इसलिए मद्यप्रदेश के खंडवाज जिले के मद्यमबर की दुकानों से भी विक्री जादा हुई है मद्यमबर को भी लाव हुआ है पक्के घर के ये लावार दिमी बड़ी संख्या में मेरे दलीत परिवार के हैं मेरे ओबीसी परिवार के हैं मेरे आदिवासी परिवार के हैं लाखो रुपिय के घर और ये काम मैंने किया माताए बेहने मुझे आशिरवाद जरूर देना आज आप इतनी बड़ी तावजाद में आई हैं हमारे यहां कैसा है गर है तो किसके नाम पर पत्ती के नाम पर दुकान किसके नाम पर पत्ती के नाम पर गाड़ी लाए तो किसके नाम पर पत्ती के नाम पर या बेटे के नाम पर खेत है तो किसके नाम पर पत्ती के नाम पर पती नहीं रहा तो किसके नाम पर बेटे के नाम पर मा को क्या महिला को क्या उसके नाम कुछ नहीं ये बेटा ये दर्द समझता है और इसलिए बेटा ने किताय किया माताई बेने जो मैं अब घर देता हूं न महिलाओं के नाम देता हूं ताकि वो घर की माल के निवने और एक-एक घर लाखों रुपया का बन रहा है तो एक पकारते मेरी माताई बेने आज लगपती बन गई तो उसके इस बेटे को कितना आनंद होता होगा कितना मन को समाधान होता होगा सात्यों हमारी सरकार जो कहती है कहने के लिए नहीं कहती है हम कहते भी हैं करके करने के लिए और करके ही दिखाते हैं और जाकर के हिसाब भी देते हैं बाव यह प्यानों यह जो इतनी जन समुदा है ना जो लोग लिखने पढ़ने वाले हैं टीवी के अंदर आकर के डिबेट करते हैं जरा देख लीजिए यह जनता जनार्दन सिरफ सभा नहीं है यह बहुत बड़ी गारंटी है यह लोग गारंटी दे रहे हैं भाजपास सर कार बनाने की गारंटी दे रहे हैं भाजपास बहनों मोदी की गारंटी है कि हर बहन के घर पाईप से पानी पहुचेगा मंद्ध प्रदेश पर करीब 70 लाग परिवारों के घरों में अब पाईप से पहुंचने लगाए पानी यहां खंडबा में भी सवा लाग से जादा जल जीवन मिशन का लाब मिला है एंपी की सभाजपा सरकार लाडली बहना और लाडली लक्ष्मी जैसी अनेक योजनाओं से बहनों को ससक्त कर रही है और आपके मामा तो उसी में लगे हुए बराबर